नमस्कार, मैं SURAJ SINGH स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल पर। एंड इस वीडियो में हम कुछ पॉइंट्स के रिगार्डिंग डिस्कस करने वाले हैं। अगर हम न्यू अपडेट्स की बात करें तो इकोसिस्टम में अभी कोई नया अपडेट नहीं आया है, बट इस वीडियो में हम कुछ पॉइंट्स के बारे में बात करने वाले हैं। बात करेंगे हम OES Mobile APP के बारे में, बैक ऑफिस पोस्ट के बारे में, या फिर फेक अकाउंट के बारे में, एंड इसके अलावा वर्चुअल बैकग्राउंड के रिगार्डिंग भी हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो OES Mobile APP की बात करें तो आप सभी ने देखा होगा यस्टरडे OES Mobile APP का जो लेटेस्ट वर्जन है तो उसको अपडेट करने का ऑप्शन आया था। उम्मीद है आप सभी ने कर लिया होगा, लेकिन अगर किसी ने अभी तक नहीं किया है तो प्लीज़ आप लेटेस्ट वर्जन को अपडेट कर लीजिए। अपडेट करने के लिए सिंपली अपना OES Mobile APP को सबसे पहले लॉगिन कीजिए। लॉगिन करते ही होम पेज पर आपको अपडेट करने का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अपडेट पर आपको सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप प्ले स्टोर पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे, वहां पर भी आपको अपडेट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। सिंपली अपडेट पर क्लिक करके अपना OES Mobile APP का लेटेस्ट वर्जन अपडेट कर सकते हैं। अपडेट करने के बाद हर एक फीचर को, हर एक ऑप्शन को जरूर चेक कीजिएगा। बात करें अगर हम वीकली रिव्यू की, तो जैसा कि रेड सर ने बताया ही था कि इसकी रिगार्डिंग वो वीडियो को रेडी करेंगे। रेडी करने के बाद अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर देंगे, साथ में उस वीडियो का लिंक बैक ऑफिस में अपडेट सेक्शन में भी प्रोवाइड कर देंगे। तो बिल्कुल ऐसा ही हुआ है। अगर आपने ओ फाउंडर बैक ऑफिस को लॉगिन करके अपडेट सेक्शन चेक किया होगा तो वहाँ पर वीकली रिव्यू का जो वीडियो लिंक है वो आपको मिल गया होगा। या फिर अगर आप रेड सर के चैनल को आप चेक करेंगे तो वहाँ पर भी वीकली रिव्यू का वीडियो आपको मिल जाएगा, जिसको आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं और आप ये समझ सकते हैं कि लास्ट वन वीक में क्या-क्या हुआ है onpassive के रिगार्डिंग। तो उसको आप देख सकते हैं या अपने दोस्तों के साथ आप उसको शेयर भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, बात करें अगर हम यहाँ पर एफबी फेक अकाउंट की, तो यहाँ पर आप सभी ने यस्टरडे कुछ ग्रुप्स में इसके रिगार्डिंग एक पोस्ट देखा होगा कि Ash mufareh सर के नेम पर किसी ने अपना फेसबुक अकाउंट क्रिएट किया हुआ है। ऐश सर का प्रोफाइल पिक्चर भी लगाया हुआ है। ऐश सर का जो नेम होता है, टाइटल होता है Ash mufareh, तो वो भी उसने टाइप किया हुआ। मतलब ऐश सर के नेम पर ही उसने फेसबुक अकाउंट क्रिएट किया हुआ है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ऐश सर का फेसबुक पर कोई भी ऑफिशियल अकाउंट नहीं है। तो अगर Ash mufareh सर के नेम से आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट आती है तो प्लीज़ उसको इग्नोर कीजिएगा, उसको एक्सेप्ट नहीं कीजिएगा, क्योंकि ऐश सर का कोई भी ऑफिशियल फेसबुक अकाउंट नहीं है। ये बात उन्होंने कई वेबिनार में खुद से बताई है। तो प्लीज़ ऐसी चीज़ों से हमें बच के रहना है। आ, सोशल मीडिया पर बहुत सारी चीज़ें होती रहती हैं, क्या ऑफिशियल है क्या ऑथेंटिक है पहले उसे आप वेरीफाई कीजिए। तुरंत मतलब जस्ट आपने देखा और उसको आपने एक्सेप्ट कर लिया, ऐसा आपको नहीं करना है। अगर कोई भी चीज़ आपको सोशल मीडिया पर दिखाई देती है पहले उसको आप चेक कीजिए, ऑथेंटिक वे से उसको आप चेक कीजिए। जब आपको लगे कि ये पोस्ट ये मैसेज रियल है तभी आप उसको आगे शेयर कीजिए, अदरवाइज उसको आप इग्नोर कीजिए। तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपको Ash mufareh सर के नेम से अगर किसी का फ्रेंड रिक्वेस्ट आता है तो वो ध्यान रखिए ऐश सर का ऑफिशियल अकाउंट नहीं है, वो फेक अकाउंट है, उसे एक्सेप्ट मत कीजिएगा, उसे आप लोग इग्नोर कर दीजिएगा। इसके बाद अगर हम यहाँ पर वर्चुअल बैकग्राउंड की बात करें तो इस फीचर को कैसे यूज़ करना है आप सभी जानते हैं कि as a host, as a speaker इस फीचर को आप लोग यूज कर सकते हैं। इसके लिए आप यहाँ पर वेबिनार लिंक क्रिएट करिए। वेबिनार लिंक क्रिएट करने के बाद वेबिनार को स्टार्ट करिए। स्टार्ट करने के बाद जो आपका वेबिनार का पेज होता है, जो वेबिनार का रूम होता है, तो पेज पर सबसे नीचे अगर आप एंड्रॉयड फ़ोन के थ्रू वेबिनार कर रहे हैं तो पेज पर सबसे नीचे लेफ्ट साइड में सबसे नीचे कॉर्नर में आपको मोर ऑप्शन का आइकन नजर आएगा। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो वहां पर आपके सामने सभी फीचर्स नजर आएंगे। उसमें से आपको एआई वर्चुअल बैकग्राउंड पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही एआई वर्चुअल बैकग्राउंड का पूरा पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा और ओपन होते ही सबसे ऊपर आप लोग ध्यान से देखिएगा, वहां पर बैकग्राउंड ऑप्शन को सिलेक्ट करने का ऑप्शन होगा, राइट। जैसे कि आपको onpassive के रिगार्डिंग बैकग्राउंड चाहिए या फिर ओ कनेक्ट के रिगार्डिंग बैकग्राउंड चाहिए या फिर एआई के रिगार्डिंग बैकग्राउंड चाहिए या फिर आप स्लाइड करके आप अदर बैकग्राउंड ऑप्शन को भी सिलेक्ट कर सकते हैं, चूज कर सकते हैं कि आपको किसके रिगार्डिंग बैकग्राउंड चाहिए। आपको सेलिब्रेशंस के रिगार्डिंग चाहिए या फिर आपको अचीवमेंट के रिगार्डिंग चाहिए, आपको जो भी चाहिए, ऑफिस के रिगार्डिंग चाहिए, उसको आप लोग पहले सेलेक्ट कीजिए। सेलेक्ट करने के बाद फॉर एग्जाम्पल आपको यहाँ पर ओ कनेक्ट के रिगार्डिंग वर्चुअल बैकग्राउंड ऐड करना है, तो सबसे पहले आपको ऊपर जो ऑप्शन दिया गया है ओ कनेक्ट, सबसे पहले आप उसको सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद ओ कनेक्ट के रिगार्डिंग जितने भी वर्चुअल बैकग्राउंड है वो आपके सामने नजर आएंगे नीचे। तो नीचे जो भी आपको बैकग्राउंड चूज करना है, सेलेक्ट करना है, ऐड करना है अपने बैकग्राउंड में, तो उस पर आप लोग क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही उसी बैकग्राउंड पर एक छोटा सा चेक बॉक्स गोला जैसा आपको नजर आएगा, उस पर आपको अगेन क्लिक कर देना। क्लिक करते ही क्या होगा, वो सेलेक्ट हो जाएगा। सेलेक्ट करने के बाद नीचे आपको सेट वर्चुअल बैकग्राउंड का ऑप्शन नजर आएगा, सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही वो बैकग्राउंड ऐड हो जाएगा, वर्चुअल बैकग्राउंड जो है वो ऐड हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप लोग इसे चेक कर सकते हैं और यूज कर सकते हैं। और बैकग्राउंड के इतने ऑप्शंस दिए गए हैं, जैसे कि यहाँ पर onpassive हो गया, ओ कनेक्ट हो गया, एआई के रिगार्डिंग है, या फिर एकेडमीज के रिगार्डिंग है, achievement, arts, celebrations, cities, condolence का है, गैलेक्सी का है, जनरल, लैंडमार्क का है, मूवी टीवी का है, नेचर, ऑफिस, सीजनल, राइट, बहुत सारे यहाँ पे बैकग्राउंड के ऑप्शन दिए गए हैं। स्पेस का है, टेक्नोलॉजी का है, कस्टम भी है यहाँ पे, यानी कि आप खुद से भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो इतने सारे ऑप्शंस दिए गए हैं। अगर आपको सेलिब्रेशंस, अगर आप कोई वेबिनार सेलिब्रेशंस की रिगार्डिंग कर रहे हैं तो सेलिब्रेशंस की रिगार्डिंग आप यहाँ पर वर्चुअल बैकग्राउंड को ऐड कर सकते हैं। अगर आप किसी अचीवमेंट की रिगार्डिंग वेबिनार कर रहे हैं तो अचीवमेंट की रिगार्डिंग भी आप यहाँ पर आ, अपना वर्चुअल बैकग्राउंड ऐड कर सकते हैं। अगर आपको ऑफिस ऑफिस टाइप का कोई वर्चुअल बैकग्राउंड चाहिए तो ऑफिस टाइप का भी आप यहाँ पर वर्चुअल बैकग्राउंड को सिलेक्ट कर सकते हैं फ्रेंड। टेक्नोलॉजी के रिगार्डिंग अगर आपको बैकग्राउंड चाहिए तो टेक्नोलॉजी के रिगार्डिंग भी वर्चुअल बैकग्राउंड को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मतलब इतने ऑप्शंस दे दिए गए हैं वर्चुअल बैकग्राउंड के कि आपको खुद से यहाँ पर अपलोड करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो इस प्रकार आप सेलेक्ट करके अपने बैकग्राउंड में यूज कर सकते हैं। या फिर अगर आप खुद से अपलोड करके खुद का कोई वर्चुअल बैकग्राउंड आपने क्रिएट किया है, राइट, तो अगर आप कस्टम बैकग्राउंड भी यूज करना चाहते हैं तो बहुत ही आसानी से आप यूज कर सकते हैं। उसके लिए सिंपली आपको वहाँ उस पेज पर अपलोड का ऑप्शन नजर आएगा, तो आपको अपलोड पर क्लिक करना। क्लिक करते ही आपके जो फ़ोन का गैलरी है वो ओपन हो जाएगा। वहाँ से जो भी आपने बैकग्राउंड क्रिएट किया है, जो भी आपको सिलेक्ट करना है उस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही जो आपने बैकग्राउंड सिलेक्ट किया होगा तो वो ऑटोमेटिकली कुछ ही सेकंड के अंदर आपके ओ कट में ऐड हो जाएगा। ऐड होने के बाद वो जो आपने सेलेक्ट करके ऐड किया है, खुद से जो ऐड किया, खुद से जो आपने अपलोड किया है, वो आपको कहाँ पर दिखेगा? वो आपको दिखेगा कस्टम में। तो सबसे ऊपर जो सेलेक्ट करने का ऑप्शन आता है तो उसको आप स्लाइड कीजिए। स्लाइड करके आप लास्ट में जाइए, लास्ट में आपको कस्टम का ऑप्शन नजर आएगा, तो कस्टम पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही जो आपने खुद से अपलोड किया है तो वहां पर आपको वो ऑप्शन नजर आएगा, मतलब वो बैकग्राउंड आपको नजर आएगा। तो अगर आप उस बैकग्राउंड को यूज करना चाहते हैं तो उस बैकग्राउंड पर क्लिक करके सिलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद सेट बैकग्राउंड पर क्लिक कर दीजिए, आपका बैकग्राउंड ऐड हो जाएगा। इस प्रकार बहुत ही आसानी से अगर आपने कोई बैकग्राउंड यहाँ पर क्रिएट किया है और अगर आप उसको यूज करना चाहते हैं अपने वेबिनार में तो बहुत ही आसानी से अपलोड करके आप लोग यूज कर सकते हैं, या फिर वहाँ पर जितने भी बैकग्राउंड ऑप्शन दिए गए हैं तो उनको भी आप लोग सिलेक्ट करके अपने बैकग्राउंड में यूज कर सकते हैं। और ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, जब भी आप इसको यूज कर रहे होंगे या फिर आप ट्राई कर रहे होंगे, चेक कर रहे होंगे, तो आपका जो कैमरा है, जो वीडियो कैमरा है, वो आपका ऑन होना चाहिए, तभी आपका बैकग्राउंड यहाँ पे ऐड होगा। तो अपना कैमरा ऑन करके ही बैकग्राउंड को यहाँ पे ऐड करना या फिर ट्राई करना, चेक करना, जो भी आपको करना है आप बहुत ही आसानी से यहाँ पर यूज कर सकते हैं। और इसके अलावा जो हमारे और भी अपकमिंग फीचर्स हैं वो बहुत ही जल्द यहाँ पे ऐड हो जाएंगे। इसकी रिगार्डिंग हमारी onpassive टीम लगातार काम कर रही है फ्रेंड, चाहे वो ट्रांसलेशन की रिगार्डिंग हो या फिर हमारा जो भी इंपॉर्टेंट फीचर है उसको लगातार यहाँ पे ऐड किया जा रहा है। इसकी रिगार्डिंग हमारी onpassive टीम लगातार काम कर रही है। तो हमें इसके लिए वेट करना है, चेक करते रहना है। कोई भी यहाँ पे फीचर कभी भी ऐड हो सकता है क्योंकि टीम लगातार काम कर रही है।